Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम ऊपर से क्रिस्पी और पूरी जैसा फुला फुला आलू का पकोड़ा किस तरह से बनाना है वो देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आलू का पकोड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में 250 ग्राम बेसन ले लेंगे, जिसे पहले ही मैंने छान कर रखा था। फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाए और इसका गाढ़ा बैटर बनाकर रेडी कर ले। ध्यान रखें कि जब भी आप बैटर बनाए तब उसमें गुठलियाँ ना बने। तो आज हम बिना चावल का आटा, बिना कॉर्नफ्लावर और सूजी का इस्तेमाल किए बिना बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी ये पकोड़ा बनाने वाले हैं। तो इस तरह से बैटर की कंसिस्टेंसी का ध्यान रखकर अगर आप ये बैटर बनाओगे तो आपका पकोड़ा एकदम परफेक्ट बनेगा। तो बैटर को इस तरह से गाढ़ा रखना है। अब इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे और उसके बाद पकोड़ा बनाने के लिए 250 ग्राम या फिर दो मीडियम साइज के आलू ले ले। फिर इसे छील के इस तरह से उसकी स्लाइस कर दे। तो आप इस तरह से स्लाइसर से या फिर हाथ से भी उसकी स्लाइस बना सकते हैं। तो जो आलू की स्लाइस बनाते हैं वो ज़्यादा मोटी भी नहीं और पतली भी नहीं, उस तरह की बनानी है। अब इसे पानी से अच्छी तरह से धो लेना है। आलू की स्लाइस को वॉश कर ले, उसके बाद कपड़े से पोंछ लेना है। इसी के साथ हम पकोड़े को फ्राई करने के लिए तेल भी गरम करने के लिए रख देंगे। अब जो बैटर हमने बनाया है उसे इस्तेमाल करने से पहले मिक्स कर लेना है और फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दे। नमक मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें ज़रूरत लगे उस हिसाब से थोड़ा पानी डाले। तो यहाँ पर मैंने अराउंड एक चम्मच जितना पानी इसमें ऐड करके मिक्स कर लिया है। तो फाइनली इस तरह की ये बैटर की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। फिर जो तेल हमने गरम करने के लिए रखा है उसमें से एक चम्मच गरम तेल हम इसमें डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम सोडा, इनो, बेकिंग पाउडर कुछ भी यूज़ नहीं करेंगे। जो आलू की स्लाइस हमने बनाई है उसे इस तरह से बैटर में डालें और जो एक्स्ट्रा बैटर है उसे इस तरह से हटा दे और फिर ये आलू की स्लाइस हम गरम तेल में ऐड करेंगे। तेल अच्छी तरह से गरम हो उसके बाद ही आप ये पकोड़े बनाए और इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। जैसे जैसे ये फ्राई होता जाएगा ये अपने आप ही ऊपर आने लगता है। इसे कभी भी हाई फ्लेम पर फ्राई ना करें, नहीं तो ये ऊपर से तो आपको फ्राई होता हुआ दिखेगा लेकिन अंदर से आलू कच्चा लगेगा। जब सारे पकोड़े इस तरह से फूल जाए उसके बाद इसे पलटा दे और दूसरे साइड भी इसी तरह से फ्राई करें।
कभी भी आलू के पकोड़े को डार्क कलर का फ्राई ना करें। जब इस तरह से पकोड़े फ्राई हो जाए, उसके बाद आप इसे एक पेपर नैपकिन पर निकाल ले और इसी तरह से सारे फ्राई कर ले। अभी जो मेज़रमेंट लिया, उससे आप दो से तीन लोगों को सर्व कर सको, उतना पकोड़ा बनकर रेडी होता है। तो आप इसे टोमेटो केचप और धनिया हरी मिर्च की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इस तरह से ये आलू का पकोड़ा बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।